नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। ये gk के 50 प्रश्न, ये ऐसे प्रश्न हैं कि ये पचासों के पचासों आपके एग्जाम में आपको फंस सकते हैं। आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें ये क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए पूरे क्वेश्चन अच्छे से लगाइए और कोशिश कीजिए कि कम से कम आपके आधे क्वेश्चन सही जाएं। मोस्ट इंपॉर्टेंट gk gs का ये वीडियो है, आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके लिहाज से, तो कोशिश करिएगा पूरे क्वेश्चन देख लेना। करते हैं वीडियो को बिना देर के स्टार्ट। आप रोज ऐसे ही क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता वाले क्षेत्रों में पाई जाती है? तो जहां पर ज्यादा वर्षा होगी, आर्द्रता बहुत ज्यादा होगी, वहां पर दलदली मृदा पाई जाएगी। ऑप्शन नंबर डी पढ़िए, दलदली मृदा यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सुनील छेत्री का संबंध किस खेल से है इनमें से? तो सुनील छेत्री जी बहुत फेमस हैं, हमारे देश के हैं और ये फुटबॉल से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी फुटबॉल राइट आंसर हो जाएगा सुनील छेत्री के लिए। मुगल सम्राटों में अनपढ़ कौन था? इनमें से कौन अनपढ़ था, पढ़ा लिखा नहीं था? तो राइट आंसर हो जाएगा अकबर जो था ये अनपढ़ था, पढ़ा लिखा नहीं था मुगल सम्राटों में से। कोशिका में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ इनमें से कौन सा होता है? तो कोशिका में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार लगा लो इसको, ये आपके एग्जाम में आपको रखा मिलेगा, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीएनए ये अनुवांशिक पदार्थ है जो कि कोशिका में पाया जाता है। चंपारण सत्याग्रह निम्नलिखित में से किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो चंपारण सत्याग्रह हुआ था आपका 1917 में स्टार्ट। ऑप्शन नंबर यहां पर भी 1917 राइट आंसर हो जाएगा चंपारण सत्याग्रह के लिए। <clears throat> दिसंबर 2020 में भारत में पहली hot air balloon wild life safari कहां शुरू की गई? तो याद रखना, भारत की पहली hot air balloon wild life safari ये चालू की गई है बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य या बांधवगढ़ नेशनल पार्क भी है, उसी के अंतर्गत अभ्यारण्य भी है। <clears throat> तो ऑप्शन नंबर सी ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य आए या बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आए, दोनों में टिक कर सकते हो। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं सर चार्ल्स मेटकॉफ, इनको भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता के रूप में जाना जाता है, कहा जाता है। तो यहां पर आपका option number C sir Charles Metcalfe प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में पड़ता है? इनमें से यहां पर आपको जो राज्य दिए गए हैं तो याद रखिएगा भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य जो है यहां पर आपको जो राज्य दिए गए हैं उसमें से राजस्थान राज्य।
ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के लिए। अगला क्वेश्चन है कि डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल जो दिया गया था, हेलिकल मॉडल, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं वॉटसन व क्रिक के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वॉटसन व क्रिक <clears throat> प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस राज्य में शत्रुजय पहाड़ी स्थित है? शत्रुजय पहाड़ियां, तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से शत्रुजय पहाड़ियां ये गुजरात राज्य में स्थित है। तो गुजरात राज्य ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा शत्रुजय पहाड़ियां के लिए। ऑप्शन नंबर ए <clears throat> गुजरात राज्य प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय से अपनी शिक्षा ग्रहण की थी? तो चीनी यात्री जो हेनसांग था, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा ये नालंदा विश्वविद्यालय में आया था और यहां से शिक्षा ग्रहण की थी। नालंदा विश्वविद्यालय से शिक्षा ग्रहण की थी हेनसांग ने। ऑप्शन नंबर यहां पर भी नालंदा विश्वविद्यालय प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। स्वामी विवेकानंद ने किस वर्ष में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी बताइए? <clears throat> स्वामी विवेकानंद जी ने किस वर्ष रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी? यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए यह स्थापना की गई थी अठारह में। Option number A <clears throat> Ramakrishna mission स्थापना की गई थी अठारह सत्तावन में, संतानवे में। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है जो पूछा गया है आपसे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे पहले मुस्लिम अध्यक्ष जो थे वो थे आपके Badruddin Tyabji. Option number C Badruddin Tyabji ये सबसे पहले मुस्लिम राष्ट्रीय अध्यक्ष थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? तो माता पिता के जो गुण होते हैं <clears throat> उनकी संतानों में गुणसूत्र के द्वारा स्थानांतरित होते हैं। ऑप्शन नंबर बी गुणसूत्र राइट आंसर है प्रश्न के लिए। किस मुगल बादशाह ने मकसूदाबाद नामक शहर का निर्माण किया जो बाद में मुर्शिदाबाद के नाम से प्रसिद्ध हो गया? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से राइट आंसर हो जाएगा अकबर। अकबर ने क्या किया? मकसूदाबाद नामक एक शहर का निर्माण किया जिसको बाद में मुर्शिदाबाद के नाम से भी जाना जाने लगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है इसमें कि किस देश के प्रति शुद्ध खेती योग्य क्षेत्र की कुल जनसंख्या उसके किसी देश के कुल शुद्ध खेती योग्य क्षेत्र की जनसंख्या उसके किसको संदर्भित करती है? तो ये कार्य की घनत्व को संदर्भित करती है। ऑप्शन नंबर डी पढ़िए क्या लिखा है।
कार्यकी घनत्व, option number D right answer है। डेंगू बुखार को कौन संचारित करता है? तो डेंगू बुखार को एडीज इजिप्ती मच्छर संचारित करता है। Option number A Aedes aegypti मच्छर राइट आंसर है। राज्यपाल को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? तो राज्यपाल को उसके पद की शपथ दिलाते हैं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन नंबर ए उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राइट आंसर है। किस कारण एक माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती? तो माता पिता की सभी संतानें कुछ अनुवांशिकी विभिन्नता रहती है, कुछ वातावरण की विभिन्नता रहती है। तो यहां पर option number C right answer हो जाएगा। इस कारण से माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती। निम्नलिखित में से कौन कुषाण वंश का शासक नहीं था? कुषाण वंश का शासक नहीं था। तो यहां पर नाम पढ़िए, इनमें से जो नहपान है, नहपान कुषाण वंश का शासक नहीं था। हुविष्क, वसुदेव और वशिष्ठ ये कुषाण वंश के आपके प्रसिद्ध शासक रहे हैं। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक जिले हैं? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से उत्तर प्रदेश भारत का एक ऐसा राज्य है जिसमें सबसे अधिक जिले हैं। Uttar Pradesh, option number C यहां पर राइट आंसर है। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक जिले हो चुका है? आपको बता चुका हूं, Uttar Pradesh, option number C right answer हो जाएगा। रोरिंग फोर्टीज क्या है? तो रोरिंग फोर्टीज जो है ये आपकी पश्चिमी हवाएं, <clears throat> जिसको हम पछुआ पवन कहते हैं, पश्चिमी हवाएं या पछुआ, राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार gk gs के mcq question answer बनाए हैं। दस हजार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो mcq के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो क्वेश्चन आंसर pdf है और pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर pdf मिल जाएगी। pdf जो है आपकी वो तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपए में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले। बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको pdf को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है। लड़का पैदा होगा जब, इनमें से कौन सी कंडीशन होगी? तो लड़का पैदा होगा जब बच्चे में एक्स वाई गुणसूत्र हो, ऑप्शन नंबर सी। बच्चे में एक्स वाई गुणसूत्र हो तो लड़का पैदा होगा, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। 1832 में दामीन एक कोह के रूप में सीमांकित भूमि का एक बड़ा क्षेत्र डैश की भूमि के रूप में घोषित किया गया। तो दामीन एक कोह ये संथालों की भूमि के रूप में घोषित किया गया था।
ऑप्शन नंबर डी पढ़िए। <clears throat> संथालों की भूमि दामिने कोह। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। आधे क्वेश्चन हो गए, आधे और बचे हैं। किस नदी की मयूराक्षी, दामोदर, कंगसाबती और रूपनारायण नामक सहायक नदियाँ हैं? तो ये सभी सहायक नदियाँ हुगली नदी की सहायक नदियाँ हैं। कौन कौन सी? मयूराक्षी, दामोदर, कंगसाबती और रूपनारायण। गौपद ब्राह्मण का संबंध किस वेद से है? तो गौपद ब्राह्मण, इसका संबंध आपका अथर्व वेद से है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, अथर्व वेद से गौपद ब्राह्मण का संबंध है। जयगढ़ किला कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध जयगढ़ किला ये आपका जयपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी जयपुर में स्थित है जयगढ़ का किला। निम्न में से कौन एक लिंग संलग्न रोग है? तो एक लिंग संलग्न रोग जो है वो है आपका वर्णांतता। <clears throat> ऑप्शन नंबर सी वर्णांतता एक लिंग संलग्न रोग है। Option number C right answer है। अठारह विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन था? तो अठारह का जो विद्रोह हुआ था, इस समय जो मुगल सम्राट थे वो थे बहादुर शाह द्वितीय। ऑप्शन नंबर बी बहादुर शाह द्वितीय यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। किस राज्य में हिमालय की सामान्य दिशा दक्षिण पश्चिम से पूर्व उत्तर पूर्व की ओर है? तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर जो हिमालय फैला है वो फैला है आपका अरुणाचल प्रदेश में। Option number C Arunachal Pradesh में हिमालय दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर फैला है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। <clears throat> अष्ट प्रधान का संबंध इनमें से किससे है? तो जो अष्ट प्रधान है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज से संबंधित है अष्ट प्रधान। Option number B right answer है। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी राष्ट्रपति राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। <clears throat> नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करता है। एक वर्णांध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है, वर्णांधता के लक्षण उत्पन्न होंगे किसमें? तो यदि एक वर्णांध पुरुष है, सामान्य महिला से विवाह करता है, तो चांसेस हैं कि पुत्रियों के पुत्रों में जो है वर्णांधता के लक्षण उत्पन्न हो। ऑप्शन नंबर बी पुत्रियों के पुत्रों में राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी। अठारह की भारतीय क्रांति प्रभावी रूप से किस शहर में समाप्त हुई थी? तो जो अठारह की क्रांति हुई थी ये ग्वालियर में प्रभावी रूप से समाप्त हो गई थी। Option number B Gwalior right answer है अठारह की क्रांति के लिए। निम्न में से कौन सा पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड राज्य में स्थित है? तो यहां पर आपको जो दर्रे दिए गए हैं इनमें से आपका मंगशा धुरा दर्रा ये आपका <clears throat> उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी मंगशा धुरा दर्रा राइट आंसर है।
स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो स्वराज पार्टी के संस्थापक थे आपके C R Das. Option number C C R Das, ये आपके स्वराज पार्टी के संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। ध्यानचंद्र नाम किस खेल से संबंधित है? मेजर ध्यानचंद्र आप लोग आपने सुना होगा इनके बारे में। तो मेजर ध्यानचंद्र या ध्यानचंद्र नाम ये इनको हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है, हॉकी से संबंधित है। Option number B hockey right answer है। जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो जैव विकास को सबसे पहले समझाया था लेमार्क ने। ऑप्शन नंबर बी लेमार्क के द्वारा जैव विकास को सबसे पहले समझाया गया था। निम्नलिखित में से किसने 1990 में धौलावीरा में खुदाई शुरू की थी? तो 1990 में धौलावीरा में जो खुदाई स्टार्ट की गई थी, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा आर एस बिष्ट ने स्टार्ट की थी। Option number A R S Bisht ने धौलावीरा में खुदाई स्टार्ट की थी। चूलिया जलप्रपात डैश में चंबल नदी पर स्थित है। <clears throat> तो चूलिया जलप्रपात ये आपका राजस्थान में पड़ता है और ये चंबल नदी पर स्थित है। राजस्थान राज्य में चूलिया जलप्रपात। कमेंट करके बताइए राजस्थान राज्य की राजधानी क्या है। राजस्थान राज्य की राजधानी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है। ताड़पीन का तेल किससे प्राप्त किया जाता है? तो ताड़पीन का जो तेल है ये आपका चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर बी, चीड़ के वृक्ष से तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अंतरिक्ष में कदम रखने वाला प्रथम व्यक्ति इनमें से कौन है? तो अंतरिक्ष में कदम रखने वाला सबसे पहला व्यक्ति है आपका Yuri Gagarin. Option number D Yuri Gagarin अंतरिक्ष में कदम रखने वाला सबसे पहला व्यक्ति है। उत्परिवर्तन का सिद्धांत इनमें से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? उत्परिवर्तन का सिद्धांत, तो उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत था डी ब्रीज या ह्यूगो डी ब्रीज के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। यहां पर आपका option number B right answer हो जाएगा, ह्यूगो डी ब्रीज या डी ब्रीज। 1905 में बंगाल के विभाजन के लिए कौन जिम्मेदार था? तो 1905 में बंगाल का जो विभाजन हुआ था उसके लिए जिम्मेदार था Lord Curzon. Option number A Lord Curzon उसके लिए जिम्मेदार था बंगाल के विभाजन के लिए। हॉर्नबिल त्योहार डैश में प्रत्येक वर्ष 1 से 10 दिसंबर को मनाया जाता है। तो हॉर्नबिल त्योहार मनाया जाता है नागालैंड में और वो भी 1 से 10 दिसंबर के बीच में। Option number D Nagaland right answer हो जाएगा। साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहां पर है? तो जो साहित्य अकादमी का जो मुख्यालय है ये आपका पड़ता है नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, नई दिल्ली में है साहित्य अकादमी का मुख्यालय।
स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल एवं अंतिम वायसराय कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल और अंतिम वायसराय थे आपके Lord Mountbatten. Option number B Lord Mountbatten right answer है। कीटों में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? तो कीटों में जो टांगें होती हैं ये होती है आपकी तीन जोड़ी टांगें। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, कीटों में तीन जोड़ी मतलब छह टांगें होती हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा, तीन जोड़ी टांगें। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा विदेशी यात्री अपने से संबंधित देश से मेल नहीं खाता? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए हम नीचे से बढ़ते हैं। अलबरूनी उज्बेकिस्तान का था, बिल्कुल सही है। इब्ने बतूता मोरक्को का था, ये भी सही है आपका। पीटर मुडी चीन का था, ये भी सही है। मार्को पोलो ये इटली का नहीं था, मार्को पोलो इटली का नहीं था। यहां पर आपका जो है पहला ऑप्शन जो है गलत दिया गया है, बाकी आपके सभी ऑप्शन माफ कीजिएगा।